आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं cineraria के पौधों की। cineraria के पौधे ऐसे हैं जो कि टाइम पर फ्लावरिंग करते हैं, लेकिन फ्लावरिंग करते हैं तो खूब अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं। इनका फ्लावरिंग करने का टाइम होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। और साथ ही साथ इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि cineraria के पौधे की देखभाल हम सही तरीके से कैसे करें। तो स्वागत है आप सभी का हमारे gardening is my secret YouTube channel पर। इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं आगे। तो आप सामने देख पा रहे हैं दो cineraria के पौधे रखे हुए हैं। ये पौधे इस टाइम पर बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये फ्लावरिंग करते हैं, इनका कौन सा टाइम है फ्लावरिंग करने का और ये फ्लावरिंग कितने दिनों तक लगातार करते रहते हैं। तो दोस्तों ये पौधे फ्लावरिंग करना शुरू करते हैं जब मौसम में हल्की हल्की गर्माहट आने लगती है। जैसे कि जनवरी के महीने के बाद मौसम में हल्की हल्की गर्माहट आने लगती है, सर्दियां कम होने लगती हैं, तब ये फ्लावरिंग करना शुरू कर देते हैं। और जब ये फ्लावरिंग करते हैं तो लगातार एक महीने तक फ्लावरिंग करते रहते हैं। तो यही समय है इनका फ्लावरिंग करने का। अब आप ये जान लो कि ये पौधे अच्छे से फ्लावरिंग करने के लिए इनकी केयर हम कैसे करें। तो मैं आपको बता दूं कि ये पौधे ऐसे पौधे हैं जो कि कम देखभाल से ही बहुत अच्छे से ग्रो करते रहते हैं। इसीलिए हमको अपने पौधे को धूप तो बहुत ही कम देनी है। धूप ज़्यादा दोगे तो ये पौधे अच्छे से फ्लावरिंग नहीं कर पाएंगे। अब बात आ जाती है पानी की। पानी हमको कितना देना है और कैसे देना है, तो चलिए मैं आपको ये भी बता देता हूँ। तो दोस्तों पानी हमको अपने cineraria के पौधे में एक दिन छोड़ के देना है, क्योंकि हमारे पौधे को धूप कम मिलेगी तो इसमें पानी की नमी बनी रहती है। इसीलिए हमको अपने पौधे में पानी एक दिन छोड़ के ही देना है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसकी देखभाल के साथ साथ इसमें कुछ फर्टिलाइज़रों का इस्तेमाल भी होना ज़रूरी है, क्योंकि फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल होता रहता है हमारे पौधों में तो इनको धूप से या पानी से मरने का डर नहीं रहता है। इसीलिए अब आप जान लो इसके लिए फर्टिलाइज़र की फर्टिलाइज़र हमको कौन सा लेना है। तो आप सामने देख रहे हैं, ये मैंने घर पर बना हुआ बनाना पील फर्टिलाइज़र लिया है। ये मैंने अपने घर पर बनाया है और ये मैंने एक महीने पहले बनाया था। अब मैं इसको एक महीने बाद अपने पौधे में इस्तेमाल करने वाला हूँ। फर्टिलाइज़र जितना पुराना हो जाता है उतना ही पौधे में अच्छा काम करता है।
अगर आप भी अपने घर पर बनाते हैं इस बनाना पील फर्टिलाइज़र को तो आप भी इसको लगभग एक या डेढ़ महीने रख सकते हैं, इसका कुछ भी नहीं बिगड़ेगा। अब मैं आपको बता दूं कि इस बनाना पील फर्टिलाइज़र से हमारे पौधे पर क्या-क्या प्रभाव पड़ते हैं और इसका क्या रिजल्ट मिलता है। तो दोस्तों, अगर इस फर्टिलाइज़र को किसी भी फूल वाले पौधों में महीने में दो बार इस्तेमाल कर दिया जाए, उसके बाद हमारे पौधे में ये फर्टिलाइज़र एनर्जी बना देता है। एनर्जी बनाने से हमारे पौधे जितनी भी फ्लावरिंग करते हैं उतनी अच्छी ही करते हैं, क्योंकि जब हमारे पौधे को एनर्जी मिलती है तो हमारा पौधा अपनी फ्लावरिंग करने में भी एनर्जी लगाता रहता है। तो चलिए इस फर्टिलाइज़र को पौधे में डालने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपको पौधे की मिट्टी कैसी रखनी है। मिट्टी आपको अपने पौधे की बिल्कुल भुरभुरी रखनी है और ध्यान रखें कि आप अपने पौधे में जब भी फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल कर रहे हैं उससे पहले आपको अपने पौधे की एक बार गुड़ाई ज़रूर कर लेनी है। गुड़ाई करने से हम अपने पौधे में जो भी फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करते हैं वो पौधे की जड़ों तक पहुंच जाता है। उसके बाद हमारे पौधे में एनर्जी बनना शुरू हो जाती है। तो ये फर्टिलाइज़र मैंने अपने पौधे में इस्तेमाल कर दिया है और आपको इस फर्टिलाइज़र के फ़ायदे भी बता दिए हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को यह वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी। अगर आपने हमारा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपसे फिर मिलता हूं किसी नई वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ। Thank you.